जय माँ baglamukhi, जय श्री महाकाल। रक्षाबंधन 2023 डेट कब है? रक्षाबंधन 30 या 31 अगस्त क्यों है भ्रम की स्थिति? जानिए इसके पीछे के 10 मुख्य कारण। भक्तों, यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो आप हमारे youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आचार्य प्रदीप भारद्वाज अपने youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। इस वर्ष अधिक मास होने के चलते रक्षाबंधन समेत कई व्रत और त्यौहार कुछ देर से शुरू हो रहे हैं, इसलिए हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष रक्षाबंधन का पुण्य पवित्र त्यौहार Savan Purnima की तिथि में मनाना बेहद शुभ और कल्याणकारी माना जाता है और Savan Purnima को ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। रक्षाबंधन का पर्व भाई और बहन के आपसी प्रेम और सौहार्द का प्रतीक है। यह भाई और बहन के प्रेम को दर्शाता है। रक्षाबंधन पर बहनें अपने भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती है। भाई की रक्षा के लिए, लंबी आयु के लिए भाई को रक्षा सूत्र बांधती है। मुहूर्त शास्त्र के अनुसार रक्षाबंधन का जो त्यौहार है वह भद्रा रहित काल में ही मनाना चाहिए और भद्रा रहित काल में मनाना ही बेहद शुभ एवं कल्याणकारी माना जाता है। रक्षाबंधन के दिन भद्रा होती है तो ऐसे में बहनों को भाई की कलाई पर भद्रा काल में राखी नहीं बांधनी चाहिए। राखी भद्रा की समाप्ति होने के बाद ही भाई की कलाई पर आप राखी बांधे, अपना रक्षाबंधन का त्यौहार मनाएं। इस वर्ष श्रावण की जो पूर्णिमा तिथि है इस पर भद्रा का साया रहने के कारण 30 और 31 अगस्त को रक्षाबंधन मनाने को लेकर कुछ कंफ्यूजन बना हुआ है। आइए एपिसोड के माध्यम से जानते हैं कि रक्षाबंधन का जो त्यौहार है वह 30 या 31 अगस्त कब मनाएं और 10 खास बातें जिसके कारण ये भ्रम की स्थिति आपकी टूट जाएगी और आपको एक अद्भुत जानकारी आपके जीवन में प्राप्त होगी, ऐसा मेरा विश्वास है। वीडियो थोड़ा लंबी जरूर होगी, फिर भी मैं जल्दी से जल्दी वीडियो को पूरा करने की कोशिश करूंगा और आप वीडियो को पूरा देखें और आप 10 मुख्य कारण जानें कि रक्षाबंधन पर क्यों भ्रम की स्थिति बनी हुई है, क्यों भद्रा से लोग इतने डरते हैं और रक्षाबंधन पर पूर्णिमा तिथि कब होगी, रक्षाबंधन पर भद्रा का साया कब होगा और भद्रा कौन है, किसकी पुत्री है भद्रा और क्यों इसमें त्योहार मनाना वर्जित माना जाता है। भक्तों, रक्षाबंधन का जो पर्व होता है वह भाई और बहन के सद्भाव और प्रेम का प्रतीक है। इस दिन भाई भाई पर रक्षा सूत्र बांधती है, इसके बदले में भाई बहन को भेंट देता है और सदैव उसकी रक्षा करने का वचन बहन को देता है। इसके लिए अच्छे मुहूर्त अथवा भद्रा रहित काल में भाई की कलाई पर राखी बांधने में भाई के सभी कार्यों की सिद्धि होती है तथा भाई को अनिष्ट जो उसके जीवन में होने वाला है अनिष्टता से बचाता है और सभी क्षेत्र में उसको विजय प्राप्त होती है। दो नंबर पर रक्षाबंधन 2023 की पूर्णिमा तिथि। हिंदू पंचांग के अनुसार श्रावण माह के शुक्ल पक्ष की जो पूर्णिमा तिथि है उसकी शुरुआत 30 अगस्त 2023 सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट पर होगी, जबकि पूर्णिमा तिथि की जो समाप्ति है वह 31 अगस्त 2023 की सुबह प्रातःकाल सात बजकर पाँच मिनट पर होगी। इस समय इस तिथि का समापन होगा। रक्षाबंधन 2023 पर भद्रा का साया। शास्त्रों के अनुसार रक्षाबंधन का जो त्यौहार है वह हमेशा भद्रा रहित काल में मनाना बेहद शुभ माना जाता है। अगर रक्षाबंधन के दिन भद्रा रहे तो इस दौरान राखी नहीं बांधनी चाहिए। भद्रा का विचार करना बेहद जरूरी होता है, लेकिन इस साल भद्रा का साया बना हुआ है। पंचांग के अनुसार 30 अगस्त को पूर्णिमा तिथि के साथ ही दस बजकर अट्ठावन मिनट पर जब पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी उसी समय भद्रा लग जाएगी, जो देर रात रात नौ बजकर एक मिनट पर खत्म होगी। इस वर्ष रक्षाबंधन के दिन भद्रा का वास पृथ्वी पर ही है, जिसके कारण भद्रा में रक्षाबंधन शुभ नहीं रहेगा। रक्षाबंधन पर कब से कब तक रहेगी भद्रा? रक्षाबंधन भद्रा काल में मनाना अशुभ माना जाता है, इसलिए भद्रा का परित्याग करना बेहद जरूरी होता है। इस वर्ष रक्षाबंधन पर भद्रा का साया रहेगा, जिसके कारण राखी का जो त्यौहार है उसको लेकर मतभेद बना हुआ है। पंचांग के अनुसार श्रावण पूर्णिमा तिथि लगते ही भद्रा भी लग रही है, जो रात नौ बजकर एक मिनट पर खत्म होगी। फिफ्थ नंबर पर 30 अगस्त को भद्रा पुंछ और मुख का समय क्या रहेगा? मुहूर्त शास्त्र के अनुसार जब भी भद्रा की स्थिति होती है तो ऐसे में भद्रा के मुख का त्याग करके भद्रा पुच्छ के समय को देखकर शुभ कार्य किया जा सकता है।
30 अगस्त को भद्रा पुच्छ का जो समय है वह पाँच बजकर तीस मिनट से लेकर छः बजकर इकतीस मिनट तक रहेगी। 30 अगस्त को भद्रा का मुख का समय छः बजकर इकतीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी। सिक्स नंबर पर जो पॉइंट की बात हम करते हैं, कौन है भद्रा? भद्रा कौन है, क्यों लोग इससे इतना डरते हैं? भक्तजनों, भद्रा भगवान सूर्यदेव एवं माता छाया की छोटी पुत्री है और शनिदेव इनके भाई हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार भद्रा का जन्म दैत्यों के विनाश के लिए हुआ था। जब भद्रा का जन्म हुआ, फौरन ही सृष्टि को अपना निवाला बनाने लग गई। इस तरह भद्रा के कारण जहां भी शुभ मांगलिक कार्य यज्ञ अनुष्ठान होते हैं वहीं विघ्न आने लगते हैं। इस कारण से जब भी भद्रा लगती है तब कोई शुभ कार्य नहीं किया जाता और ना ही करना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में वर्जित बताया है। भद्रा को अशुभ माना जाता है, अशुभ काल इसको समझा जाता है। भद्रा को कारणों में सातवें करण यानी विष्टिकरण से स्थान प्राप्त है। वैदिक पंचांग की गणना के मुताबिक भद्रा का वास तीन लोकों में होता है। भद्रा तीन लोकों में वास करती है। जब चंद्रमा कर्क, सिंह, कुंभ और मीन के होते हैं और इन राशियों में चंद्रमा मौजूद होता है तब भद्रा का वास पृथ्वीलोक पर होता है। पृथ्वीलोक में भद्रा का वास हो, होने पर भद्रा का मुख सामने की तरफ होता है और भद्रा में किया कोई भी कार्य कभी सफल नहीं होता या फिर वह कार्य नष्ट हो जाता है, वह व्यक्ति नष्ट हो जाता है। सेवन नंबर पर क्या होता है भद्रा काल? मुहूर्त चिंतामणि शास्त्र के अनुसार जब भद्रा काल प्रारंभ होता है इसमें शुभ कार्य नहीं किए जाते, इसमें राखी बांधना शुभ नहीं माना जाता। चंद्र की राशि से भद्रा का विचार किया जाता है या भद्रा का वास तय किया जाता है। मिथुन, वृष, वृश्चिक के चंद्रमा में भद्रा का वास स्वर्गलोक में होता है। भद्रा स्वर्गलोक में रहती है एवं देव कार्यों में विघ्न डालती है, इसलिए देव कार्य करने से पूर्व आपको भद्रा का विचार अवश्य कर लेना चाहिए। जब चंद्रमा कन्या, तुला और धनु या मकर राशि में हो तो भद्रा का पातालोक में वास होता है। इससे भद्रा जिस लोक में रहती है वही प्रभावी मानी जाती है। यदि भद्रा का वास रक्षाबंधन पर पाताल में होता तो रक्षाबंधन आप मना सकते थे, क्योंकि भद्रा का वास जहां पर होता है वहीं उसका प्रभाव वो रहता है, वहीं उसका प्रभाव माना जाता है। भक्तों, एट नंबर पर क्या कारण है और एट नंबर पर रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त। भक्तों, श्रावण पूर्णिमा 30 अगस्त 2023 सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट पर लगेगी, लेकिन इसी समय भद्रा भी लगेगी और भद्रा का समापन 30 अगस्त रात्रि को नौ बजकर एक मिनट पर होगा। शुभ मुहूर्त शास्त्र के अनुसार रक्षाबंधन श्रावण माह के पूर्णिमा तिथि और अपराह्न काल मतलब दोपहर के समय भद्रा रहित काल में मनाना शुभ होता है। इस वर्ष 30 अगस्त को पूरे दिन भद्रा रहेगी, जो रात नौ बजकर एक मिनट पर समाप्त होगी। भद्रा 30 अगस्त को रात्रि नौ बजकर एक मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में जो रक्षाबंधन का त्यौहार है, राखी 30 अगस्त को रात को बांधी जा सकती है। रात को नौ बजकर तीन मिनट से लेकर 31 अगस्त सुबह सात बजकर सात मिनट से पहले राखी बांध सकते हैं। यह मुहूर्त मैंने पंचांग के अनुसार आपको बताया। रक्षाबंधन 2023 भद्रा पुच्छ और मुख का समय। रक्षाबंधन भद्रा पुच्छ 30 अगस्त 2023 शाम 5 बजे से लेकर और शाम 6 बजे कर 31 मिनट तक रहेगा। रक्षाबंधन भद्रामुख 30 अगस्त शाम छः इकतीस से लेकर रात आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। 10 नंबर पर कब बांधे राखी, क्या समय रक्षा सूत्र बांधने का सही है और उचित है ताकि भाई के किसी भी कार्य में विघ्न ना हो और आपका भाई खूब तरक्की करे। 30 अगस्त की रात नौ बजकर तीन मिनट से लेकर 31 अगस्त 2023 की सुबह सात बजकर सात मिनट तक आप रक्षाबंधन का त्यौहार मना सकते हैं। 30 अगस्त को भद्रा के कारण राखी बांधने का जो मुहूर्त होता है वह अपराह्न काल में नहीं है, इसलिए इस दिन 30 अगस्त 2023 की रात नौ बजकर एक मिनट से लेकर 31 अगस्त सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक मैंने अपने भाइयों की कलाई में राखी बांधे, रक्षा सूत्र बांधे और रक्षाबंधन का पुण्य पवित्र त्यौहार बड़े हर्ष और उल्लास के साथ मनाएं और किसी भी भ्रम में ना रहें। जिस व्यक्ति ने ये वीडियो देख ली उसको संपूर्ण जानकारी और 10 मुख्य कारण रक्षाबंधन के भ्रम को दूर कर सकते हैं। संपूर्ण जानकारी मैंने वीडियो के माध्यम से आपको देने की कोशिश की। भक्तों, यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अधिक से अधिक संख्या में आप इस जानकारी को लोगों तक पहुंचाएं ताकि बहुत सारे लोगों को लाभ मिल सके और शुभ समय पर और सही समय और उचित समय पर ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाएं ताकि आपको भी लाभ मिले और आपके भाई को भी किसी तरीके का कोई नुकसान ना हो। इसी मनोकामना के साथ जय मां baglamukhi, जय श्री महाकाल।